प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL Rourkela Steel Plant में निश्चय सुरक्षा पहल के तहत वरिष्ठ प्रबंधन के लिए प्रेरणादायक सुरक्षा नेतृत्व कार्यशाला आयोजित। SAIL RSP के अनुसंधान और नियंत्रण प्रयोगशाला आरसीएल में नवीनीकृत नमूना अनुभाग प्रयोगशाला का उद्घाटन। और आज़ादी का अमृत महोत्सव 2.0 की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं बागमी विश्वनाथ कर। अब समाचार विस्तार से। SAIL Rourkela Steel Plant के वरिष्ठ प्रबंधन के लिए निश्चय सुरक्षा पहल के तहत एक प्रेरणादायक सुरक्षा नेतृत्व कार्यशाला आयोजित की गई। Consulting agency Ernst and Young के विशेषज्ञों ने सत्रों का संचालन किया। 21 जनवरी 2023 को आयोजित आधे दिन के सत्र में Rourkela Steel Plant RSP के निदेशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक, कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री पी के शतपथी और प्लांट के 19 मुख्य महाप्रबंधक शामिल हुए। कार्यशालाओं का उद्देश्य संगठन की सुरक्षा संस्कृति को मजबूत करके दुर्घटना मुक्त स्टील का उत्पादन करना है, जहां सुरक्षा हर कार्यात्मक पहलू का एक अभिन्न अंग होगी। इस उद्देश्य से वरिष्ठ स्तर के प्रबंधन को पूरा शामिल करने के लिए प्रेरणादायक सुरक्षा नेतृत्व कार्यशाला को डिज़ाइन किया गया है। इस सत्र में SAIL RSP की संशोधित सुरक्षा नीति के कुछ प्रमुख बिंदुओं पर जोर दिया गया। इसमें प्रत्येक प्रतिभागियों की भूमिकाओं, जिम्मेदारियों और जवाबदेही के संबंध में सुरक्षा विरोधाभास को समझने और प्रबंधित करने के लिए अपने स्वयं के उद्देश्य और विश्वास को प्रतिबिंबित करने के लिए प्रोत्साहित किया। प्रेरणादायक नेतृत्व कौशल के आधार पर स्वयं का आकलन करने के लिए सुरक्षा प्रबंधन प्रतिबद्धता सिद्धांत सुरक्षा शासन संरचना के प्रति एक समग्र और एकीकृत दृष्टिकोण के महत्व जैसे विभिन्न मॉडलों और सिद्धांतों को संबोधित किया गया। सत्र में ऑडियो विजुअल क्लिप, मनोवैज्ञानिक खेल, अभ्यास और मूल्यांकन उपकरणों शामिल था। प्रशिक्षण का संचालन महाप्रबंधक प्रभारी सुरक्षा श्री अशोक पंडा, महाप्रबंधक सुरक्षा श्री अबकास बेहरा और सुरक्षा इंजीनियरिंग विभाग की टीम द्वारा किया गया।
SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र RSP के अनुसंधान और नियंत्रण प्रयोगशाला आरसीएल में मुख्य महाप्रबंधक गुणवत्ता श्री आतिश चंद सरकार द्वारा 20 जनवरी को एक पुनर्निर्मित सैंपलिंग अनुभाग प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया। इस अवसर पर आरसीएल और अन्य संबद्ध विभागों के अन्य वरिष्ठ अधिकारी और कर्मचारी उपस्थित थे। उल्लेखनीय है कि अनुसंधान और नियंत्रण प्रयोगशाला आरसीएल पूरे संयंत्र में अपनी प्रयोगशालाओं में अनुकूल और स्मार्ट काम करने की स्थिति लाने के लिए कई नवीन विचारों को क्रियान्वित कर रही है। हाल ही में शुरू की गई प्रेरक योजना वर्क प्लेस एक्सीलेंस पहल के तहत सैंपलिंग सेक्शन प्रयोगशाला का नवीनीकरण किया गया है। गौरतलब है कि आर एंड सी लैब में सैंपलिंग सेक्शन आने वाले कच्चे माल और इन प्रोसेस सामग्री की गुणवत्ता का आकलन करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आर एंड सी लैब के मुख्य भवन में वर्तमान नमूनाकरण अनुभाग आने वाले और साथ ही प्रक्रियाधीन कोयले और कोक के नमूने एकत्र करने और तैयार करने की आवश्यकता को पूरा करता है। इसके अलावा एक्सआरएफ मशीन में अंतिम विश्लेषण के लिए ferro alloys, ferrosilicon, ferro manganese, ferro vanadium sample के सैंपलिंग और तैयार का काम भी इस सैंपलिंग सेक्शन में किया जाता है। इसके अलावा graphite flakes, calcined petroleum coke, BF fines और एलडी स्लैग का सैंपलिंग और सी विश्लेषण भी इस सेक्शन में किया जाता है। चूँकि इसमें बड़ी मात्रा में धूल भरे कच्चे माल के नमूने की दैनिक हैंडलिंग की आवश्यकता होती है, सैंपलिंग सेक्शन में काम करने का माहौल भी अच्छा नहीं था। विभाग के वरिष्ठ अधिकारियों से समस्या पर चर्चा की गई। उपलब्ध संसाधनों को आवश्यकता के अनुसार संशोधित किया गया। आर एंड सी लैब की टीम में महाप्रबंधक R and RCL Shri P K Mitra, महस प्रबंधक आरसीएल श्री स्वपन कुमार दास, सहायक प्रबंधक आरसीएल श्री दीपक कुमार महंती ने आरसीएल के कर्मचारियों के साथ श्री एसी सरकार के मार्गदर्शन और पर्यवेक्षण में नमूना अनुभाग प्रयोगशाला के संशोधन पर काम किया। सैंपलिंग सेक्शन के नवीनीकरण में विभिन्न संबद्ध एजेंसियों जैसे CES, RCM, RSE, RMHP mechanical से आवश्यक मदद मांगी गई थी। टीम ने अपनी उत्साही पहल के साथ लैब को एक सुरक्षित, प्रबुद्ध, उज्जवल और जीवंत कार्यस्थल में बदल दिया है। सामूहिक प्रयास से यह अनुभाग अब काम करने के सबसे स्वच्छ स्थानों में से एक बन गया है।
आज़ादी का अमृत महोत्सव 2.0 समारोह के उपलक्ष्य में SAIL Rourkela steel plant Odisha के प्रख्यात व्यक्तियों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व है बाग्मी विश्वनाथ कर। 24 दिसंबर 1864 को कटक जिले के महंगा के मूलबसंत गांव में जन्मे श्री विश्वनाथ कर को एक ऐसे प्रख्यात निबंधकार के रूप में याद किया जाता है जिनकी रचनाएं मौलिक और गहन विश्लेषण तथा अनूठी शैली और भाषा के लिए जानी जाती है। उन्होंने एक शिक्षक के रूप में अपना करियर शुरू किया और लगभग चार दशकों तक प्रसिद्ध साहित्यिक पत्रिका उत्कल साहित्य के संपादक भी रहे। वे उड़िया साहित्यिक लेखन में एक प्रवृत्तिक सेंटर थे। उनकी रचना विविध प्रबंध में उड़िया के कालातीत निबंध शामिल हैं। स्वाधीन चिंता, आशा, महास्त्रोत, स्वाधीनता, राक्षस लीला, स्त्री शिक्षा, अनंत प्रेम उड़िया साहित्य के लिए उनकी कुछ अन्य विशिष्ट उपहार हैं। उड़िया साहित्य के इस प्रतिष्ठित व्यक्तित्व का 19 अक्टूबर 1934 को निधन हो गया। इसी के साथ ही आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होते हैं। नमस्कार।